नमस्कार दोस्तों कैसे आप लोग एस भी वाट्स मेरा नाम है इस सफर की सुरुवात दो हजार दिसंबर में हुई थी अजी यूजर में इस कंपनी में आया था बिसिकली और जिस तेम में इस कंपनी में आया था उसे में सर्विस में था देली पुलिस में एक अच्छी ओनरेबल पोस्ट पे था क्रैम रांच में मेरी पोस्टिंग थी मेरी वाइफ को कुछ रोब्लम रहती थी काफी डॉक्टर्स को दिखाया कोई इलाज नहीं मिल रहा था बहुत सारी द्वाईया उनको देनी होती थी आप कह सकते हैं कि जिस परिवार का जो में पिलर है अगर उच्यार पाई पे होगा तो वो परिवार कैसे चलेगा मेरे दो बच्चे मैं मेरी वाइफ फादर- अमदर गाओं मे रहते थी ड्यूटी भी जाना होता था मिसीज को भी संबालना होता था मेरे एक फ्रेंड जो बाद में मेरे अपलाइन भी रहे वो आज भी मेरे स्टेल वापलाइन है थैंकियो सो मच उन्होंने मुझे इस प्रोड़क के बारे में बताया उन्होंने जब इस प्रोड़क के बारे में बताया तो यकीन नहीं था कि ऐसा कोई प्रोड़क होगा लेने सुरू किये उनको रिजल्ट आया दिर इस नो डाउट प्रोड़क अल्टिमेट है और रिजल्ट आएगा ही आप ले मेलूं कोई भी ले काम करने का निश्य लिया मई 2003 में मैंने काम करने का निश्य लिया क्योंकि उससे में बहुत बीजी था सुबह ड्यूटी जाने का टाइम होता है पुलिस वालों का आने का टाइम नहीं होता अकसर मैं देखता हूँ अभी FLP में बहुत सारे लोग आते हैं, वो कहते हैं कि मेरे पास समय नहीं है. मैं कहता हूँ, पुलिस वालों से ज़्यादा बीजी कोई नहीं होता. उनका डूटी जाने का टाइम होता है, स्याम को जब सब लोग छुटी करके ओफिस के लिए निकलते हैं, तब वो फिक्स करते हैं का आज रेड किस पे करनी हैं, आज किसको उठाना है, किसको ट्रैप करना है. रात को बारा बजे, एक बजे, दो बजे, तीन बजे, में भी आप रात को आएं, में भी ना आएं. तो बहुत बीजी था, तो उसका एक हल था कि मैं अपनी चुटी लूँ, चुटी लेके काम करना शुरू किया, 16 मई 2 हजार, तीन मुझे डेट याद है, मैंने EL भरी, मेरे बोस ने मुझे भुलाया, क्या करोगे इतनी चुटीों का डेट, महीने की चुटी आपने आते थे, उन्हेंने काया, कोई बात नहीं, आप चुटी ले लो, लेकिन टाइम से वापिस आ जाना, डेट मेने की चुटी लेके, मैंने काम करना शुरू किया, और डेट मेने की चुटी में तो सकस्स होना नहीं था, और सकस्स का तरीका, आप लोग सभी जानते हैं, बहु से पहले आपको ट्रेनिंग के प्रोसेस से गुजरना होगा, अगर आप ट्रेनिंग से नहीं गुजर पाएंगे, तो आपकी सकस्स हो धूरी है, और वो टेंपरेरी है, तो ट्रेनिंग लेने शुरू किया, डेट मेने तक लगाता, ट्रेनिंग, लगाता, ट्रेनिंग, छु होगा फिर डेड़ मेने की छुटी एक्सेंट करवाई साड़े चार मेने में मेरी complete EL ओवर हो गई थी खतम हो गई थी लेकिन मेरा achievement अभी नहीं आया था एक लाग का चेक मेरा नहीं हुआ था अलाकि मैं चुका था जो मुझे चाहिए था आठ जनुवरी को मैंने डूटी अपनी जुआइन की और बारत जनुवरी का साइंड चेक था वो बारत जनुवरी का डिस्पेज चेक था जो मुझे पंदरा तारी को मिला और वो अमाउंट था एक लाग तीन हजार 22,000 फेड़ दो लाक पांच तरी कोन कहता है FLP सलो चलती है कोन कहता है FLP में देर से पैसा आता यह मेरा मात्र 10 महीने का इंकम 7 healthy zakat मात्र 10 महीने का इंकम था यह कार्पलैन भी म.. महींने उआ कि किया Savior मेनेजर में बन चुका था और मात्र दस महीने में में साइद मुझे नहीं पता बाकी रिकोर्ड तो कंपनी के पास होंगे बहुत कम लोग ऐसे होंगे जो दस महीने में मनेजर रिटीट क्वालिफाई करते हैं मैंने दस महीने में मनेजर रिटीट क्वालिफाई की थी from that day 2003 से लेके आज तक मैंने कभी अपनी मैनेजर रिटीट कभी भी लैपस नहीं करी regular मेरी क्वालिफाई होती रही 2003 से लेके आज तक उसके बाद 20 महीने बाद profit share क्वालिफाई किया 3 साल के बाद मैं company का soaring manager था company के marketing plan में soaring manager था मैं तीन साल के बाद और दोस्तों car plan one car plan two car plan three again car plan three again car plan three पाँच बार car plan में ले चुका हूँ पाँच बार company की marketing plan के थुरू मैं profit share achieve कर चुका हूँ 2008 onward regular में global rally qualifier हूँ यह सारे के सारे जो achievement मिले there is no doubt आप लोगों के सहयोग से मेरे team members मेरे up line down line even मेरे brother line उन सब लोगों की प्रेरना से एक एक वो trainer जो एफल पी में ट्रेनिंग्स देता है चाहे वो बंबे देता है चाहे दिली देता है कही ना कहीं उन से हमारे को ट्रेनिंग मिली national, international और सबसे बड़े coach हम सब के Mr. Amarji तूभी सर की training को मैंने कभी mission नहीं किया yes it's a great coach एक एक सबद को हम लोगों ने अपनाया उसको deeply digest किया जो बड़ा मुश्किल होता है सब लोगों से क्योंकि अगर आपको किसी system में success होना है तो आपको बदलना पड़ेगा change होना पड़ेगा आप पुराने system को नए system में ला ही नहीं सकते मेरे जैसा विक्ती जिसका एकदम अलग हटके field है आप लोग police अपसरों को जानते होंगे मेरे ख्याल से देखते होंगे आए दिन है न hello कभी वास्ता ना पड़े तो अच्छा है तीन चीजों से भगवान ना मिलाए एक खाकी वर्दी से एक काले कोट से और एक सफेद कोट से डॉक्टर, वकील और पुलिस वाला खुशी में कोई नहीं जाता है इनके पास तो मेरे दोस्तों क्योंकि इनका एटिचूड आजीव होता है मेरा भी एटिचूड क्योंकि मैं भी उस पत्सी साल तक उस जोब में रहा हूँ एंटी करप्शन ब्रांच विजिलेंस, क्राइम ब्रांच इमिग्रेशन, ट्रैफिक पुलिस ये सारी मेरी यूनिट रही है जिनके अंदर मैंने ड्यूटी किये उस जोब से इधर कनवर्ट होना एज वेल एज इधर सकस्स होना बहुत एक लंबी स्टोरी है दोस्तों और ये एक टर्निंग पुएंट है मेरी लाइफ का आप इसको ऐसे कह सकते हैं हर वेक्ती की जिन्दगी में कहीं न कहीं एक्तिस होती है कि मैं एक एक्स्ट्रा इंकम लूँ अपनी इंकम से कोई भी सेटिस्फाई नहीं होता है सेलरी की कुछ लिमिटेशन सोती है उस सेलरी से आप जस डाल रोटी खा सकते हैं आजकल तो दाल भी महंगी हो गई है वसे लेकिन आप बड़े सपने नहीं देख सकते हैं आप अपने बच्चों को वो नहीं दे सकते हैं जो जिसके लिए वो डिज़ारू करते हैं तो उसके लिए क्या है इस महंगाई के जमाने में आइदर या तो आप एक साइड जोब करो साइड बिजनिस करो या फिर कोई दूसरा काम करो मेरे पास भी ओप्सन था एक वहतरीन ओप्सन था जो मेरे बहुत सारे साथी पहले से कर रहे थे टेवल के नीचे से लेने का अच्छा है कि ओप्सन लेकिन नीचे साथी मेरे बच्चों को सरम से उनकी घरदन जुक जाए बलकि मैं ऐससा काम करता हूँ भूखे रहूंगा मैं दाल रोटी खाऊंगा चट्री रोटी खाऊंगा कोई हैब नहीं है बेड़ी, सिग्रेट, तंबाकू, स्राब, मास, मिटी, दारू, कोई है एक पुलिस वाला, ऐसा देखा कभी आप लोगों ने, नेवर, मैं ऐसा कभी कोई काम नहीं करता है, जिससे मेरे बच्चों की गर्दन जुके, मैं रिस्वत नहीं लूँगा, तो मैं क्या करूँ एक स् साथ-साथ इंसोरिंस का काम किया, कभी देखा कोई पोलिस वाला, इंसोरिंस करते हुए, बहुत कम, छुटी वाले दिन, जैसे मेरे को मोगा लगता है मैं इंसोरिंस करने निकल जाता था दो लोगों की चार लोगों की जो पुसिबल होती इंसोरिंस करता है पांच साल तक मैंने किया और पांच साल के बाद मेरी कादत है किसी काम को या तो करो मत और करो तो उसमें पूरा मल लगा के करो और पूरा उसको टाइ पर उनके पास भी उनकी खुद की बसें होती थी रेड लाइन बसे और रेड लाइन बसों में उसके अच्छी इंकम थी मेरी भावी शाम को नोटों का थेला भरके ऐसे छुपा के रखती थी मैं पैसा किसको अच्छा नहीं लगता ठीक है इसमें क्या गलत है मुझे भी करना चाहिए मैंने अपना जीपिएफ निकाला लोगों में बड़ी अच्छी इमेज थी बड़ी अच्छे दोस्त थे उन्होंने कहा आपको पैसे चाहिए तो ले जाओ भाया उन्होंने खुदी भीजवा दिया एक बस ले ली मैंने और उन्होंने वह एड़ी सेम टाइम मुझे राए दी क्या रेड लाइन में रखा है दिल्ली खेतरी का परमिट निकला हुआ दिल्ली खेतरी नेशनल आईवेए पर बस चला ना अरे यह तो और भी ची बात है मैंने दिल्ली खेतरी का परमिट लिया और बस वहां पे लगा दी मुश्किल से एक महिना भी नहीं चली थी वहां के जो स्टेट ट्रांसपोर्ट कमिशनर के काउंटर साइन होने ते वो नहीं हुए और गाड़ी वीडरा हो गई कोट के चला उसे कोट से हम लोग ने स्टे लिया लेकिन मुश्किल स दो-तीन महिने बाद बस हमारी वापिस हो गई बहुत बुरी स्टिती थी मेरी मेरी सेलरी 20-22 जार रुपे ड्रैवर की तनका 15 जार रुपे कंडेक्टर की तनका 5 जार रुपे उपर से कलीनर उपर से गाड़ी की 17,800 रुपे किस्त मैं कहां से पे करूंगा बस मेरे घर पे क नेपाल बोर्डर पे जाती थी, हर्दवार जाती थी, वहाँ पे जमु कढ़ड़ा चननने लगी, एक भार एक ठेकदार को बस डे रखी थी, उसने नेपाल बोर्डर पे ले जा के वहाँ पे गाड़ी का इंजन सीज कर दिया, तीन दिन में उस बस को हम क्रेन से ढोके लाये यहां पर, 85,000 रुपे लगा को उस इंजन को उठवाया, कान पकड़ लिया जिंदगी में दोबरा ये काम नहीं करूँगा, बावजू दिस से यहां पर नहीं रुका, सलाकार बड़े अच्छे रहते हैं, उन्होंने काए एक बस कभी भी कमागे नहीं देती, दूसरी और ले अपना ओफिस को ला, ट्रांस्पोर्ट का ओफिस को ला, मैं मेरे ब्रदनिला यहीं पर बैठे हैं वो, और हम दिन रात भागे फिरते थे, पाथ साल तक उस काम को भी किया, फिर वहां से ठकने के बाद हमने अंडर डिटी सी लगा दी, अंडर डिटी सी लगाने के बाद, चेक आने के बाद हमें जल्दी यह रहती थी कि इसको कैस कैसे कराएं, और चांस की बाद तो वही बैंक मेनेजर जो मेरे चेक को उस टेम पर कैस करते थे, यहीं पर बैठे हैं, वो बैठे, तैंक यू सर, तैंक यू आपने उस टेम मेरे को बहुत साथ दिया, लेकिन आज म स्वारा निकाला, मेरे सर पे जितने बाल थे, उतना मेरे सर पे कर्ज था, सब कुछ बेच दिया, वाइप की हालत यह थी, बिस्तर से निउट पाते थी, घर में फोन, लेंड लाइन, जब बैल बजती थी, तो हम लोग कापने लग जाते थे, किसी पैसा मांगने वाले का फ मेरे गरू जी हैं, उन्होंने कहा कि यहां से आप जगे बदल दो, मेरे पास गौर्णमेंट का रेजिडेंस था, मैं छोड़ के यहां से रोतक चला गया, कई बार कुछ लोग कहते हैं कि हमारे पास पैसा नहीं है, इसलिए हमारे फिल्पी नहीं कर सकते, रोतक चला गया, मेरे पास पैसा मांगने वाले वहीं पे मेरे को सूंके, कहां पे चुपा हुआ हूँ, वहीं पहुँच गए, अक्सर यह सोचने लगा मैं, कि इस जिन्दगी से नरक भी बहतर है, क्यों नहीं सुसाइड कर लो, क्योंकि इतना पैसा मैं नहीं दे सकता था, 22 लाग कर्ज 2002 में, बहुत बड़ा कर्ज होता है, सिलरी मेरी 20-22 जार रुपे थी, ऐसे बढ़ रहा था, हर महीने उसमें करीब 50-60 जार रुपे, हर महीने इंट्रेस के जुड़ जाते थे, हर दो महीने बाद 1 लाग बढ़ जाता था, एक दिन मेरी जिन्दगी का बहुत ही टर्निंग पॉइंट आया, मेरे घर में जिस मकान में हम रह रहे थे रों तक किराया देना था मुझे, किराया देने के लिए मेरे पास पैसा नहीं था, मैंने किसी से इंसुरेंस की प्रीमियम लेना था, दिल्ली से, मैंने सोचा कि उससे premium के पैसे लोगा उसकी दो दिन बाद किसत भर दूँगा और मैं यहां पे उसका rent पे कर दूँगा मैं घर से निकला तो मेरी जेम मैं बस में ticket लेने के लिए पैसे नहीं थे train में जाने के लिए मेरे पास पैसे नहीं थे मैं अपनी कमजोरी को अपनी वाइब को भी नहीं बता सकता था क्योंकि वो पहले से डिप्रेस्ट हो चुकी थे मेरे दो छोट छोटे बच्चे कोई तीसरा आदमी मुझे नजर नहीं आता था कि जो मेरी मदद कर दे मेरे फादर से भी मैंने बात की श्तितिए गुजर रही है गाओं में अच्छी जमीन जיתाद है अगर आज में उसकी परेकड की बात करूँ तो तीन करोर रुपे परेकड है अकेला हूं अच्छी जमीन जयदाद है लकिन पापा ने एक बात कह के मेरा मुँ बंद कर दिया अगर मैं जेमीन बेचूंगा तो गाउं में बेचती हो जाएगी इज़त खराब हो जाएगा मेरे पास कोई अपसन नहीं था दिल्ली आना था जेमें किराय नहीं था घर से ड्रेसर लगाई ड्रेसर लगा के बाई पास पे आया ट्रक वाले को हाथ दिया और उसको कहा भईया मेरे को भादरगाढ जाना उसने ट्रेक में पैसा देने कर जुरूत नहीं पुलिस वालों को कोई पैसा नहीं मांगता भादरगाढ आया वहां से DTC बस पकड़ी बस अड़ाया, वहां से पैसा लेके और किराय वाले को पैसा दिया ये मेरी जिन्द्गी का आखरी वो कदम था जहां से मेरे को उठना था मेरे दोस्त, मेरे हितेसी, मेरे अपलाइन, मिस्टर आर भी लाकड़ा उन्होंने मुझे इसके बारे में बताया कि उनकी बहन ठीक हुई है इन प्रोडिक्ट को लेके क्यों नआ आप भावी जी को ये प्रोडिक्ट दें मैंने उनसे प्रोडिक्ट लेने के लिए 48.05 जा रुपे बो नहीं थे मेरे पास मैंने कहा देख भाई मेरे पास इतना पैसा नहीं है उसने कहा कि कोई बात नहीं, पैसा थोड़ा बाद में देदेना लेकिन ये प्रोडेक्ट अगर आप देंगे तो उनको आराम आएगा लेकिन सिंपल सी बात है मेरे में बहुत विचार चले इतने बढ़ी आप प्रोडेक्ट है तो डॉक्टर क्यों नहीं लिखता इतने बढ़ याप product हैं तो किसी डॉक्टर ने क्यों नहीं बताया आज दो नहीं सुना मैं ने पुलिस वाला एक्सरा सोचता है दो कुदम उन्हों ने काया देखिए किसने बताया किसने नहीं बताया मुझे नहीं बता लेकिन मेरे घर मेरे जल्ट आया है आप एक बार अगर ये दें अपनी दुवाईयों के साथ साथ उनकी हालत ये थी कि एक टैम की भी दुवाई मेडिसन उनकी अगर मिस हो जाती थी पल्पिटेशन बढ़ जाता था मैं भी एड्मिट करना पड़ता था बारा बारा गोलियां रोजानक आती थी गोलियों के भरोसे नेंद आती थी उनको वैसे नेंद नहीं आती थी मरे मन से लेकी गया पहले महीने उनको प्रोड़क्ट दिये कुछ आराम खास नहीं लगा मैंने उनको बलाए अगर मेरे को पहले बहुत नुक्शान औरका आप लोगों ने मेरे को क्यों यूज कर लिया उन्होंने काया चिंता मत करिए थुड़ा समय लगेगा आप पेसेंस के साथ लिजिये इनको दूसरे महीने का भी लिया तीसरे महीने बाद एक दिन बड़ा गजब का चांस हुआ उसने में इमिग्रेशन में था में मैंने रेगुलर टाइम पे फोन करता था आप अपनी टाइम पे दूआई ले लें क्योंकि मिस नहीं होनी थी वो मैंने फोन किया कि आपने दूआई ले ली उसने कही कि मैं दूआई नहीं ले रही इपल भी और पिछले साथ दिन से नहीं ले रही और आज के बाद इस जहर को खाऊंगी भी नहीं मैं मैं नहीं लोग यह द्वाया और मैं बिलकुल ठीक हूँ वो मेरी जिन्दगी का सबसे हसीन पल था कि मेरी जिन्दगी का एक cancer जो जिन्दगी में कभी ठीक नहीं होता वो ठीक हो चुका था with these products thank you so much sir thank you आपने just FLP आप यहां नहीं लेके आए आप बहुत सारे लोगों को जिन्दगी लेके आए हैं चाहिए वो product use करें चाहिए इस company में काम करें बहुत सारे लोगों की जिन्दगी लेके आया उसके बाद मैंने decision किया कि मैं इस product को आगे promote करूँगा मेरे भाहिया जो इस टेम में principal थे उन्होंने कहा यार यह product बहतरीन product है मैं भी use करूँगा मैंने कहा भाहिया बहुत महंगे हैं अच्छा महंगे है तो तू ही use कर सकता भाहिया हम तो करी नहीं सकते आच्छा भाहिया आप भी ले लो उन्होंने लिया वो डाइबिटिक थे अस्तमेटिक थे little bit उनको अस्तमे की सिकायत रहती थी बिपी हाई था रात को हमारी भावी पैर दबा दबा के दबा दबा के सुलाती थी उनको निंद नहीं आती थी अब सुबह वो चार बज़े पार्क में दोड़ लगाते थे वो कहते देशार पता नहीं कहां से इनर्जी आती है मेरे को कोई ठकान नहीं होती और मैं हेल्दी महसूस कर रहा हूँ उन्होंने मुझे प्रेरित किया कि ये इतनी अच्छी चीज़े हम दूसरे लोगों तक क्यों नहीं भेजते ये तो बहुत अच्छी चीज़े हैं किसी को शिकायत नहीं आएगी लोग को आराम आएगा लोग हमें दुआ देंगे यहां तक कोई बिजनिस वाली बात भी नहीं थी वो भी मेरे साथ लगे और वो मेरे पहले सीनियर मेनेजर भी बने बाद में कार प्लैन भी किया उन्होंने आजकल बीजी हो रहे हैं इजिनिरिंग कालिज बनाया उन्होंने इसलिए वो बीजी हो रहे हैं धान दे पाते बहुत सारे चेलिंजिज आए क्योंकि उस टेम पे दोस्तों यहां पे जो आज आप देख रहे हैं सीन यह बहुत एड़वांस है यहां तक का सफर जो निकला है उस टेम पे जब हमी काम करते थे सुरुवात के दिनों में बाई चंस किसी के एक के पास कोई टेस्टिमोनी मिल जाती कलर पेपर मिल जाता अलो भया मलेशिया में इस लेड़ी के मिजल्स ठीक हो गए यह एकने ठीक हो गए यह प्रोब्लम ठीक हो गए तो सारे लीडर उसकी कोपी करके गुमा लेते थे और जब हम किसी इंसान के पास जाते थे किसी प्रोस्पेक्ट के पास जाते थे तो हम यह कहते थे देखिये यह देखिये मलेशिया में इस लेड़ी को यह मिजल्स ठीक हो गए यह देखें, यह सिंगापोर में इस लेड़ी को यह प्रोब्लम थी ठीक होगी, कई बार तो पकड़े जाते थे, वो पूछ लेते थे, यहां क्या हुआ, वो बताओ भाई, हमारे पास कोई उतर नहीं होता था, क्योंकि इनिसिल स्टेज पे थी कंपनी, और यहां पे वो का पाँच लाग का प्रोफिट शेर चेक आया है, वो कहते हैं इंडिया में किसका आया भाई, तो उस्टेम थोड़े चेलिंज जा जाते हैं, उस्टेम ट्रेंडिंग, लिट्रेचर, बहुत सारी चीज़ें इसकदर नहीं थी, आज तो बहुत इंप्रूवा है, हमारे कंट लिट्रेचर जो आप लोग पढ़ते हैं, पूरे दुनिया में किसी कंट्री में नहीं है, पूरे दुनिया में किसी कंट्री में ये लिट्रेचर नहीं है, जो आप लोगों को मिलता है, ये जो ट्रेनिंग सिस्टम, ये जो ट्रेनर्स को भी हमेसा अपडेट करते रहते हैं हमेंसा बहतर से बहतर बनाने की कोशिस करते हैं और आज अगर हम लोग सफल है ना तो किस की वज़े से ओफ कोर्स इनकी कोचिंग की वज़े से थेंक्यू सो मच अजवल एज हमारे सारे के सारे ट्रेनर चाहे वो प्रेम राजन सर हो, मेजर भटनागर हो टीपिस बेदी, सुनील गुपता, अरुन सुराना मिश्रानन्द गांदी ऑफ कोर्स है, अनुपम्ध अपलिया लिए जितने भी हमारे ट्रेनर्स हैं, अल्टिमेट हैं इंडिया में ट्रेनर नहीं हैं ऐसे अल्टिमेट ट्रेनर हैं, अल्वेज स्पोर्टिव एक से ट्रेनर्निंग को इतने बहतर तरीके से चार्ट किया गया, इतने बहतर तरीके से ट्रेनिंग देते हैं और यही वजह है जो माज इस स्टेज पे कड़ा हूँ अगर मैं ट्रेनिंग में नहीं होता तो मैं आज यहां नहीं होता येस मेरी सफलता के पीछे और कोई नहीं अफकोर्स टीम तभी बना पाएगा इनसान जब उसको खुद आता होगा टीम बाद में आती है पहले खुद इनसान को उसके लेवल पर तयार होना पड़ता है और उस लेवल पर तयार होने के लिए उसको ट्रेनिंग्स लेनी होती है उस प्रोसेस से गुजरना होता है बहुत सारी ट्रेनिंग्स ली आज भी ट्रेनिंग कभी भी मिश नहीं करते हैं जो भी लिट्रेचर कहीं पे भी मिलता है मैं तो उसको याद नहीं करता मैं उस literature को पढ़ता नहीं हूँ पूरी तरह से digest करता हूँ मैं अपनी टीम को भी एक ही बात सीखाता हूँ एक ही मेरा फर्मूला है मेरी टीम वाले सब लोग जानते हैं A few books well digested and studied is better than thousands books gargled in the mouth एक ही फर्मूला है हजारों किताब पढ़ने से बेतर है एक ही किताब को पूरी तरह से अपनी जिन्दगी में उतार लो एक एक पेज आप पढ़ो ना केवल पढ़ो उसको अगरे दिन फिर वहीं से सुरू करो और फिर उसको अपनी जिन्दगी में अपना लो तब आप चेंज हो पाओगे अगर आपने आज पढ़ा और किताब को फैंक दिया तो कुछ नहीं हो सकता अब मुझे गेन करना था सिंपल सी बात है काम करने का डिस्टिशन लिया तो तीनी फार मूले थे मुझे गेन करना है नोलेज तो रेगुलर ट्रेनिंग मुझे गेन करना है आपने डिस्टिबूटर को मैक्सिमम डिस्टिबूटर मेंने sponsor करने है, opportunity sale करनी है, अक्सर लोग खाली product sale पर पूरा concentrate करते हैं, लेकिन मेरा ये मानना है, ये तीनों की तीनों चीज़ें आपकी balance चलेंगी regular training, regular आपका teaching या learning चलेगा, number 2 आपको हमेशा धान देना पड़ेगा कि आपको ना क्यों product sale करना है, बलके आपको opportunity भी sale करना है आज भी मेरा एक वसूल है, मेरे टीम में कोई भी विक्ति कहीं भी किसी भी down में हो, मैं परवान ही करता है, ये मेरा बारवाँ डाउन लाइन है ये मेरा दसवाँ डाउन लाइन है, मैं जानता है एक ही फार्मूला है और मेरी टीम बैठी यहाँ पर कोई भी ये कहते है सब मेरे को ट्रेंइन नहीं दी, कोई भी, कोई भी एक ही तरीका है मेरा कोई भी विक्ति मेरे को फोन करें, मुझे एफिल पी करना है, जो अंडे मान बैठा है, जो वो बैंगलोर बैठा है, जो वो कलकटा बैठा है, स्री बगवान वहाँ पर खड़ा है एक वक्त ऐसा था, जब मेरे पास बस में देने के लिए किराया नहीं था उस दिन को याद करता हूँ आज एक सब्ता में या एक महिने में कम से कम तीन से चार बार फ्लाइट की ट्रेवल करता हूँ कम से कम तीन से चार बार फ्लाइट की ट्रेवल करता हूँ ये दिन दिया एफिल पी ने, ये दिन दिया मेरे को इस अपोर्चिनिटी ने आज इस अपर्चिनिटी की वज़े से, इस कंपनी की वज़े से, मेरी टीम के लोगों की महनत की वज़े से, आज ये अचीवमेंट मुझे मिला है, इन ट्रेनर्स की वज़े से, जो सारे के सारे डायमेंड मेरे सामने बैठे है, A to Z, सब का नाम लेना पॉसिबल नहीं है, चाहिए वो मेरे ट के डायमेंड बैठे हों, चाहिए वो कहीं के भी डायमेंड हों, सारे ट्रेनर्स, इन सब लोगों की गाइड लाइन्स की वज़े से इन लोगों के सम्मान की वज़े से, इन लोगों के प्यार की वज़े से, इन लोगों के प्रेणा की वज़े से, पुलिस में जब था मेरे पास एक लंबरेटा होता था स्कूटर, रिपेर होना भी बड़ा मुश्किल होता है, लंबरेटा स्कूटर देखा आप लोगों ने कि करईदी और वो भी कैस खरीदी OD6 जो अरह इंसान का सपना होता है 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 HDFC बैंक मेरा अकाउन्ट है वो अक्सर मुझे फोन करते रहते हैं शाकर आपका यह प्री आज मेरे पास FD हैं, आज मेरे पास regular deposit करता हूँ, मैं regular में saving करता हूँ, एक system अपनाता हूँ, हर इंसान का एक सपना होता है, जो मैं पुलिस से कभी पूरा नहीं कर सकता है था कि मेरे बच्चे highly qualified हो, आपका भी सपना है क्या, आज मेरी बेटी MD कर रही है, RML Hospital से, केवल FLP की वज़े से, मुझे फक्र है, उनकी फीस देने के लिए, या उनको फेसलिटी देने के लिए, मुझे कभी सोचना नहीं पड़ता, अभी उसकी MD पूरी होने वाली है, तो वो पूची पपा, आब, मैं बोला, आब आगे MCH कर, नोक्री नहीं करनी, पढ़ जहां तक पढ़ना तेरे को, यह फीलिंग आती है आपके इस एपोर्चनिटी से, यह फीलिंग आती है आपकी पज़्ल फ्रीडम से, क्या मैं पुलिस में होता तो यह मिलता मुझे, क्या मैं ऐसा कर पाता, बहुत सारे बैटे हैं आप लोगों में जो नोकरी कर रहे हैं कहीं ना कहीं बोलिए एक बार दिखाएए तो सही मुझे अपना हाथ कब छोड़ रहे हो प्लीज अपने आप पे विश्वास करो पंकजी आज कल मेरी टीम में नोकरी छुडाने में माहर हूँ मेरे पारसनाच जी सभी स्वेक्टर से अभी उन्होंने रिजाइन किया है पारसनाच जी कहा है ये खड़े अभी सभी स्वेक्टर से इनको वियारस दिलाया नोकरी छुडाने में माहर हूँ भया किसी को छोड़नी हो ते मेरे पास आ जाना और जिन्दगी बर अगर गुलामी करने की आदत पड़ गी है तो मैं क्या करूँ मजबूरी है हमने नोकरी की क्योंकि हमारे पास सेकंड ओप्सन नहीं था लेकिन इस से बहतर अपोर्चिनेटी पूरी अर्थ पे नहीं है यह मैं गारेंटी से सील लगाता हूँ हो आप लोग जब कंपनी को जाथते हैं न कुछ लोग नए आते न तो मुझे कई बार हैसी आती है सार ये कंपनी कैसी है सर इसका बिजन्स कैसा है स कंपनी भाग तो नहीं जाएगी सर ये कंपनी क्या है मैं इसके बारे में भी बता दूं आप लोगों को क्राइम ब्रांच में था में स्टाफ ओपीसर था मिस्टर रनजीत नारिन का स्पेशल सी पी क्राइम थे वो बाद मैं उनकी भी बताँगा मैं कहाने मैंने जब उनको इस कम्परी के बारे बताया मेरे प्रोडिक्ट यूजर हैं वो आज भी यूजर हैं तो उन्होंने कहा जिस टेम पे एक वक्त ऐसा आया था कि जब मैं बहुत ज्यादा पागल हो गया था इस सिस्टेम के लिए तो उन्होंने कहा एक काम कर क्योंकि मैं क्राइम ब्रांच की economic often section में था जहां पर ऐसी कंपनियों के खिलाप रोजणा case register करते हैं अ एकोनोमिक often section कुतब होटल में है कभी जाने का मोगा लगे तो वहां पर देखेंगे मिरा नाम भी वहां पर लिखा होगा में वहाँपर मैं ऐसी कंपनियों के मांसून सेसंड में एक विद्यक आया था या जो लोगोंका पैसा लेकर लूटके भाग जाती है एं इस सारी कि सारी फेक कंपनिय संथा कि सारी नेट वरिक कंपनियह उस टीम पर बहुत बड़ा उप्रोब्लम चला बन्कस इनको सब progressive क्या है बहुत सारी कंपनीयां बंद होने हैं कि सuana इस कंपणी को भी हम तो एद को आप एथिक्स आप तो खाली एथिक्स सबज को जानते हैं एथिक्स किस किस लेवल पे रोते हैं इकских और यह गरे एथिकल कंपनी है एथिक्स एक तरीक activity से नहीं होते है उसके हर एंगल से जाता है गोर्मेंट रूल को देखा जाता है पॉल्सीज को देखा जाता है इंडिस्ट्री को देखा जाता है उस कंपनी के उसको पॉल्सी को देखा जाता है उसके प्रोड़क की ओथन्टिसिटी को देखा जाता है वह उसके बारा एंगल से हम उसको जांसते है पूरे बारा एंगल से उसकी complaints को जांसते है इसके company एखलाब complaint कितनी है ऊपर से लेके नीचे तक सब कमप्रियों के नाम थे एक department आपके देश में ऐसा है जिसके कोई audit नहीं होता एक office ऐसा है आपके देश में जिसका कोई audit नहीं होता है जिसके खिलाब कोई complaint नहीं होता है कौन सा बताओ नो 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 उसका कोई audit नहीं होता बताए नो राष्ट्रपती बावन राष्ट्रपती बावन का कभी कोई audit नहीं होता उसके खिलाब भी complaint है लेकिन एक खिलाब complaint है लेकिन एक खिलाब complaint है नहीं है वो है फोर एवर लिविंग प्रोडिक साहिदी कोई ऐसा government department हो जिसने हमेशा time पर पैसा दे दिया हो साहिदी कितना भी authentic department क्यों ना हो कितना भी systematically department क्यों ना हो लेकिन दो बार तो पैसा लेट होता ही होता है 31 मार्च को और 31 सेप्टेंबर को financial closing होता है six monthly और yearly तो दो बार तो पैसा लेट होता ही होता है सिलरी क्या केदे पंकजी एक कंपरी दुनिया में ऐसी है जिसका पैसा लेट नहीं होता है वह फोर एवर लिविंग प्रोडेक्ट क्या क्या सुलूट करें हंसर आपको और फिर आप इस कंपरी में डाउट करते हो यह आपके दिमाग की कमजोरी है और कुछ भी नहीं है आप वह तक सोच भी नहीं सकते जहां तक एफल्पी है एक वक्त ऐसा आया मेरी जिन्दगी में मेरे को एक डिसिजन लेना था 2007 में कि मैं अब नोकरी करूँ यह आफल्पी करूँ कारण टीम काफी बढ़ चुकी थी उसको स्पोर्ट करना था फाइनेंसली में काफी साउंड था और थैंक यू सुनिल सर आपने मेरे को गाइड किया कि जिस दन आपकी सेलरी से दस मुना जादा आपका चेक बढ़ जाए उस दन नोकरी छोड़ देना याद आपको है सबत मुझे याद है तो मेरी नोकरी चुड़ाई सुनिल सर ने वाई वो डिसिजन मेरा लेने बहुत मुश्किल था मेरे परिवार के लोग के बल चार तीन लोग मेरे साथ थे मेरी वाईफ और दो मेरे बच्चे वो एक वाद जानते थे मेरे पापा जो करेंगे या मेरे हस्पेंट जो करेंगे उस सही करेंगे उगलत नहीं करेंगे मेरे फादर खुद कह रहे थे अगर नोकरी छोड़ दी तो गाउम तो आना मत बेजती करवाएगा पूरे समाज में हम बरदास नहीं कर पाएंगे मेरे खुद बोस जो मुझे अपने बच्चे की तरह आज भी मानते है उन्होंने कहा स्री भगवान एक बात का जवाब दे दे ना नोकरी छोड़ने से पहले अगली 15 साल की तेरी नोकरी बाकी है कितना पैसा तेरे को मिलने वाला है प्रमोशन तेरे को मिलने वाला है जून में तेरा प्रमोशन ड्यू है और सेप्टेंबर में उसमें नुवंबर में तु नोगरी छोड़ने की बात कर रहा है उपर से पेकमिशन आना है 2008 जून में पेकमिशन आया था तु क्या करना चाह रहा है कुर्दवारे जाते होंगे मैंने भगवान को नहीं देखा कभी आपने देखा है हलो मैंने नहीं देखा भगवान को कभी मैंने एक भगवान को देखा है वो है रेक्स मेरी नजरों में यह इज़त हुआ जिन्नों ने क्रोडों लोगों को हेल्थ और वेल्थ दिये असली माइने में यह है भगवान मेरी नजरों में यह बगवान करोड़ों को नोगों है एक बहतरी लाइफस्टाइल अभी कुछ देर पहले पूछ रहे थे सुराना जी आप लोगों में कितने लोग रिच होना चाहते हैं कि लोग लोग वैल्दी होना चाहते हैं आपकोर्स मैं अक्सर सुनता हूँ लोगों से कि सर हम लोग एफल पी में पैसा कमाने आये होंगे पैसा कमाने मत आये पैसा तो हर जेगे मिल जाता है बहुत जेगे मिल जाता है पैसा तो आज कल किर्किट में सटा लगा के भी लोग कमा लेते हैं पूरी जिंदगी चाहिए त एक बहत्री लाइफस्टाइल, अल्टीमेट लाइफस्टाइल, देश विदेश की यात्राएं, बहत्र एजुकेशन, लंबी कार, लंबा बढ़िया मकान, एक बहत्री ओर्णर, रेकिनेशन, रेपुटेशन, लॉट्स अप टाइम, सब कुछ आपको चाहिए तो उसके लिए एफिलपी है, इस नोट आप आप ओफ लाइफ, इस अ कम्प्रीट लाइफ, इस इन आपका ही आपकी जिंद्गी को बहत्र बनाएगा, आज सब कुछ है, के बलाफिलपी की वज़े से, आज जो है, सैटिस्पाई हूँ, लेकिन सचिन तेंदुल करकी एक बात को याद रख प्रखनाना, आगे बढ़ना है, अज आज मैं महसूस करता हूँ, उस दिन को जब हमारी हैबिटेट सेंटर में हमारी सकस्ट डे हुआ करती थी, और आज स्टेडियम को जब हम महसूस कर रहे हैं, इस सफलता को हम लोग सभी सेलिब्रेट कर रहे हैं, पुरी अफल्पी सेलि मैं बहुत दूर की सोचता हूँ, बहुत विजुलाइज करता हूँ हर चीज को, मुझे नहीं पता आप उसको विजुलाइज कर रहे हैं कर रहे हैं, लेकिन मुझे बहुत जल्दी ये क्राउड इंडोर स्टेडियम में दिखाई दे रहा है, इंडरा गांधी स्टेडियम म जाने वाले हैं, ये आज मेरी बात को याद रखिएगा, दोस्तों आपका फ्यूचर, इस कंपनी का फ्यूचर, मैं तो इतना सा महसूस करता हूँ, जस्ट हमारे को बेस बनाने में टाइम लगा है, एक जैसे कि हमारे रेक्सर ने एक बड़ी गजब की स्टोरी सुनाई थी चाइनीज बंबो के बारे में, कि ये पहले साल लगाया, कुछ भी महसूस नहीं हुआ, दूसरे साल उसमें पानी देते रहे, वो उसमें चांटिंग करते रहे, कुछ भी महसूस नहीं हुआ, फिर उसके बाद दूप अगरबती करते रहे, फिर भी कुछ चांटिंग नहीं हुआ उसमें ग्रोथ नहीं हुआ तीसरा साल चोता साल पांच साल के बाद जब उन्होंने जा के देखा तो एक दम वो पिछे तरफी टूचा था आज वही एफल पी हो चुकी है बेस बनाने में हमारे को दस साल लगे बारा साल लगे लेकिन आज एफल पी जब हम महसूस करते हैं कि ऐसी रेली तो हमारे हर स्टेशन पर होने लग गई हैं और आज हम सही डाटा तो मेरे को नहीं देना चाहिए मुझे मालूम भी नहीं है कि कितना मैं एक एप्रोक्स आइडिया देता हूँ आप लोग ये बताईए कि आज एफल पी क्रीब चार सो करोड के टरनोर के आसपास है हम मुश्किल से कितनी परसेंट पपुलेशन के पास पहुँचेंगे दो परसेंट दो परसेंट भी टच नहीं किया हम लोगा ने भया सवा बिलियन पापुलेशन है हमारे देश की सवा बिलियन एक मिनिट में पचास लोग एक घंटे में बच्चे एक घंटे में तीन हजार बच्चे आज ही मैंने डाटा निकाला है एक घंटे में तीन जार नए बच्चे आ जाते हैं और कई बार में आपने डिस्टिब्यूटर देखता हूं वो ये कहते हैं सर उसको उसने जुआयन करा लिया, मैं कहता हूं रहे इतनी देर में तो और आ चुके हैं दस क्यों टेंसन ले रहा है पापूलिशन में तो यह महार है हम लोग क्या टेंसन ले जवाइन करा लिए करना आने देना तू दूसरा देख ले और दसना काम नहीं करा तो क्या पड़ता है तीस ले और ग्यार माँ देख ले तो दोस्तों सबसे पहले आज इस सफलता के लिए मुझे यहाँ पर एकड़ाओ के दो बात बोलने के मोका देने के लिए सबसे पहले मैं दिल से धन्यवाद करना चाहूँगा अपने कंट्री मेनेजर का थैंक्यू सो मच शर of course कंट्री मेनेजर साभ के पीछे एक मजबूत टीम है जो हमारे सारे के सारा स्टाफ चाह बंबे स्टाफ हो दिली स्टाफ हो जो हमारे को बैकबॉन है हमारी हमारे को हर चीज को प्रोवाइड कराने में फेसल्टी देने में हो हमेशा हमेशा मुँपे स्माइल लेकर तयार रहते हैं, वो हमारे को कभी भी वो डिस हट नहीं करते, FLP स्टाप कैसा है हमारा? रेक्स की पिक्चर दिखाई देती है उनमें, हमारे FLP स्टाप में भी रेक्स और मिस्टर अमर जी तूबी की पिक्चर दिखाई देती है, क्योंकि कभी भी याद रखना, अच्छाई या बुराई उपर से नीचे आती है, नीचे से उपर नहीं जाती, तो ये उपर से नीचे आता है, राइट? तो मैं बहुत आभार पर कट करना चाहता हूँ उन लोगों के लिए, ऑफ कॉर्स, सभी ट्रेनर्स के लिए, इसके साथ साथ उन सब लोगों के लिए, जिन लोगों ने जाने अन जाने मेरे ग्रूप से, या मेरे इस अचीविमेंट के लिए, या मेरे साथ मिल के काम किया, मेरे टीम के इच एंड एवरी व्यक्ति के लिए, मेरे सारे लीडर्स के लिए एजवेल एज येस उस हर विक्ति के लिए जो इस एफल पी में काम कर रहा है उसने भी जाने अन जाने मेरे किसी आदमी को मोटिवेटी जरूर करा होगा किसी ने किसी दिन Thank you so much और Of Course एक विक्ति के बगेर तो यह company नहीं थी, हम सब लोग मिलके धन्यवाद करेंगे Mr. Rex का, thank you so much sir, thank you so much आप लोगों के लिए एक छोटा सा message दूँ तैयार है? एक ही बात है, बहुत आसान है ये business लेकिन बहुत मुश्किल भी है मुश्किल उन लोगों के लिए है जो बदलना नहीं चाहते और आसान उन लोगों के लिए जो बदलना Are you ready to change? Are you ready to change? आपको system के accordingly अपने आपको change करना पड़ेगा, system आपके लिए नहीं बदलेगा कभी आप system को बदलना ही कोसिस कर रहे हैं system आपके लिए नहीं बदलेगा एकदम proven system है आपको system के accordingly बदलना पड़ेगा अगर आप तयार हैं तो सफलता आपके लिए है अगर आप तयार नहीं है तो यह system आपको detoxify कर देगा और भार का रास्ता दिखा देगा समय बहुत कम है पूरा दम लगा दो तुम कुछ लोगों को मैं जगाता हूँ कुछ लोगों को जगाता हूँ तैंक यू सो मैच तैंक यू